Namaskar Sathiyon, मैं Rajendra Mandloi आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। और आज का हमारा टॉपिक है question bank में Hindi कक्षा बारहवीं MP board, है ना, अध्याय पाँच आपका है तिमिर गेह में किरण आचरण। ठीक है, तो इसके question bank को हम डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियोज़ यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोज़ को आप ज़रूर देखिएगा, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, जैसे इंग्लिश, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, है ना, सभी सब्जेक्ट के मैं आपके लिए question bank प्रोवाइड कर रहा हूँ। Hindi के भी अभी तक हम चार चैप्टर के question bank कंप्लीट कर चुके हैं। उन वीडियोस को यदि आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, तिमिर गेह में किरण आचरण किस शैली का निबंध है? तो ये आत-, आत्मकथात्मक निबंध है, पहला ऑप्शन इसका सही रहेगा। दुख के निवारण का साधन है, तो जैसे चार ऑप्शन है, धन, व्यापार, सदाचार, प्रेम, तो वो है सदाचार। सृजन ही जीवन का धन, प्रकाश, आत्मशांति, अन्वेषण, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही रहेगा, प्रकाश। चौथा है, लेखक गांव में क्या देखने गया था? तो वो पुश्तैनी घर देखने गया था। ठीक है, अगला है, असल प्रकाश तो हमारे जीवन में छिपा हो, छिपा हुआ है। यहाँ असल प्रकाश का अर्थ है तो सृजन प्र-, सृजन का प्र-, प्रकाश हमारी स्मृति में स्थायी होते हैं, तो बचपन के अनुभव। अंधेरे को दूर करके ही हम का प्रकाश फैला सकते हैं, तो ज्ञान का प्रकाश। ओले, सॉरी, आले में उगे गेहूं के दानों का रंग था, तो वो पीला था। भाषा के सीमित एवं क्षेत्रीय रूप को कहते हैं तो बोली कहते हैं। भाषा के सीमित एवं क्षेत्रीय रूप को कहते हैं तो बोली कहते हैं। ये क्वेश्चन रिपीट है ना। भागदौड़ में पड़ा मनुष्य का शिकार बन जाता है, ये आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे कि इसका आंसर क्या होना चाहिए as a homework. Next question है आपके लिए, हम के अंधेरे में भटकते हैं, तो ये भी आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे। अगला है, तिमिर गेह में किरण आचरण के लेखक डॉक्टर श्याम सुंदर हैं, सत्य है। साहित्य में जीवन को, अ, उर्वा, सॉरी, ऊर्जावान बनाने की शक्ति निहित है, तो सत्य है। सृजन का प्रकाश हमारे जीवन में छिपा है, आप कमेंट्स करके बताएंगे सत्य है या असत्य है। लेखक ने अपने घर का ताला शीघ्र खोल दिया, असत्य है। बचपन के अनुभव स्मृति में स्थायी नहीं होते, सत्य है। बचपन का, अ, कचेलापन खरा यथार्थ है, कमेंट्स करके बताएंगे। अगला सही जोड़ी बनाना है, ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर, अ, नाइनटीन है, तिमिर गेह में किरण, तो ये आचरण। सृजन का प्रकाश तो असल प्रकाश। बचपन, बुढ़ापा, प्रसन्नता, अप्रसन्नता, प्रचार, प्रसार। अगला क्वेश्चन है, तिमिर गेह में किरण आचरण निबंध के लेखक कौन है? कमेंट्स करके बताएंगे। अगला है, मानवीकरण अलंकार का एक उदाहरण है, जैसे मानो झूम रहे तरु भी मंद पवन के झोंकों से। ठीक है, ये मानवीकरण है ना, का एक उदाहरण है। आगे जो क्वेश्चन है, जैसे जीवन में ऊर्जा कौन बढ़ाते हैं, असल प्रकाश किसे कहा गया है, तिमिर गेह में कौन सी किरण होनी चाहिए, मन के अंधेरे में भटकते हुए एक दूसरे को क्या करने पर तुले हैं, लेखक का बचपन कहाँ गुम हो गया, गांव की संध्या में पूजा भाव किन ध्वनियों में प्रकट होता है, खेत में किस चीज़ को ढूंढ लेना परम सुख की प्राप्ति होता है, तो वो होता है पक्की कचहरियाँ, है ना। अगला क्वेश्चन है, घर खुलते ही लेखक को कैसा लगने लगता था। विलोम शब्द लिखना है, जैसे सुलभ का दुर्लभ, स्वार्थ का निस्वार्थ, अनुकूल का प्रतिकूल, स्वतंत्र का परतंत्र होता है, और सफल का असफल, और सार्थक का निरर्थक। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक शब्द के दो दो पर्यायवाची लिखिए, सिनोनिम्स लिखना है, जैसे निर्झर का लगातार, प्रकाश का अविरत, कर्कश का आलोक, उल्लास। तो आप इनको थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, है ना। बाकी जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रभाषा तथा राजभाषा में कोई तीन अंतर लिखिए। जल संरक्षण विषय में निबंध लेखन हेतु रूपरेखा प्रस्तुत कीजिए। अपना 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 में कौन सा अलंकार है और क्यों, ठीक है। गांव में विभिन्न उपकरणों और घरेलू सामानों को आंचलिक नाम से जाना जाता है, ऐसी ही कोई आठ घरेलू सामानों के आंचलिक नाम लिखकर उन्हें हिंदी में लिखिए। अपने आसपास के परिवेश में बोली जाने वाली कोई आठ आंचलिक शब्दों की सूची प्रस्तुत कीजिए। मातृभाषा विभाषा से किस प्रकार भिन्न है संक्षेप में स्पष्ट कीजिए। भाव विस्तार कीजिए, पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देना है, है ना, भाव विस्तार करना है इसका। अपने मित्र को वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रथम आने पर एक बधाई पत्र लिखिए। डिबेट कंपटीशन में परोपकार विषय पर 150 शब्दों में निबंध लिखिए। ठीक है दोस्तों, तो आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास इन वीडियोस को शेयर करें। किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी हो तो आप विदाउट एनी हेजिटेशन कमेंट्स कर सकते हैं, पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, और चाहें तो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें और वहाँ पर जाकर भी आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हमारे इस चैनल के माध्यम से सभी सब्जेक्ट के question bank हम हल कर रहे हैं, चैप्टर वाइज और सब्जेक्ट वाइज मैंने उनकी प्लेलिस्ट बना दी है, तो वहाँ पर जाकर आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, thank you very much for watching and take care of yourself. Thank you once again.